Hi friends, welcome हमारे GS India YouTube channels पर। ये हमारा टेस्ट नंबर दो सौ बाईस है और आज हम रिवीजन्स करेंगे, मैराथन क्लास चलेगी, ठीक है। ये सभी क्वेश्चन सभी नर्सिंग परीक्षाओं के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होंगे और थोड़ा फास्ट यहाँ पर चलेंगे, ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए भी, और क्वेश्चन में ज़्यादा डिटेल्स नहीं, क्वेश्चन टू आंसर ज़्यादातर बात करेंगे, ठीक है। जहाँ पर थोड़ा बहुत नीडेड होगी वहाँ पर केवल हम थोड़े बहुत डिटेल्स में बात करेंगे, बाकी हम थोड़ा फास्ट करेंगे। अगर आपको आंसर बताना हो तो थोड़ा फास्ट बताना आप आंसर, ठीक है। और ये क्वेश्चन आपको पता ही है, जैसे कि मैं डेली बताता हूँ, ऑल स्टेट के जितने भी नर्सिंग एग्जाम्स होते हैं, C H O, A N M, G N M, B S C nursing, post B S C nursing, P C S nursing, U P C H O, M P C H O, Rajasthan, Bihar, Punjab, Jammu Kashmir, Bihar A N M, Madhya Pradesh N H M, Haryana staff nurse, M P H W, army nursing, C R P F nursing, AIIMS, P G I, सभी नर्सिंग परीक्षाओं के लिए इंपॉर्टेंट होंगे। ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है आपकी स्क्रीन पर। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट पढ़ें, फिर इसके बाद आंसर बताएं जल्दी से। एम टी पी की लीगल परमिशन बीस सप्ताह से बढ़ाकर कब तक कर दी गई है? The legal permission of the M T P has been increased from twenty two weeks to when. आपको बताना है दिए गए ऑप्शन में से जो राइट आंसर होगा। इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन बी है, चौबीस वीक कर दी गई। कितने? चौबीस सप्ताह कर दी गई है। आप लिखेंगे ऑप्शन में चौबीस सप्ताह, ठीक है। एम टी पी की जो लीगल परमिशन है बीस सप्ताह थी पहले, ठीक है। इसे क्या किया गया दो हज़ार बीस में, दो हज़ार बीस में क्या किया गया, इसे बढ़ा दिया गया, बीस से कितना कर दिया गया है, चौबीस सप्ताह कर दिया गया, ठीक है। एम टी पी आपको पता होगा, मेडिकल टर्मिनेशन ऑफ प्रेगनेंसी, ठीक है, मतलब गर्भपात किया जा सकता है चौबीस वीक तक। ओके, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है, तो ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर question number two. Question number two पढ़ें जल्दी से, आंसर बताएं। फ्लैग साइन किस रोग में देखे जाते हैं? In which disease are flag sign seen. क्या है राइट आंसर इसका, कमेंट करें और लास्ट में बताएं आपने कितने क्वेश्चन सही किए। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है, क्वेशरकर डिसीज में देखे जाते हैं। मैंने कई बार आपको बताया है क्वेशरकर डिसीज ये प्रोटीन की कमी के कारण होती है। किसकी कमी के कारण होती है? प्रोटीन की कमी के कारण। इसमें जो बच्चे होते हैं, बच्चों के जो बाल होते हैं, इन्हीं को फ्लैग साइन के रूप में जाना जाता है। ब्राउन हो जाते हैं हल्के से, कहीं ब्लैक होते हैं, तो इसी को फ्लैग साइन कहा जाता है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है, flag sign kwashiorkor disease. Kwashiorkor disease किसकी कमी के कारण होती है? प्रोटीन की कमी के कारण होती है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर आपकी स्क्रीन पर थ्री। क्वेश्चन नंबर थ्री पढ़ें फिर आंसर बताएं। नेग्री बॉडीज निम्न में से किस में देखे जाते हैं? Negri bodies are seen in which of the following. क्या होगा राइट आंसर इसका? ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है, रेबीज डिसीज में देखे जाते हैं। मैंने कई बार बताया मस्तिष्क में क्या होता है, ओवल शेप में, राउंड शेप में ये इसके जो वायरस होते हैं राउंड शेप में हो जाते हैं, ठीक है। ये नेग्री बॉडीज किस में देखे जाते हैं? रेबीज डिसीज में देखे जाते हैं। चलती हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। ये रहा आपकी स्क्रीन पर question number four. Question number four पढ़ें फिर आंसर बताएं क्या होगा राइट आंसर इसका। किस हार्मोन्स को आपातकालीन हार्मोन्स कहा जाता है? Which hormones is called the emergency hormones. Emergency hormones किसे कहा जाता है?
क्या होगा राइट आंसर इसका? ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा, एड्रिनल हार्मोन्स को इमरजेंसी या आपातकालीन हार्मोन्स कहा जाता है या इस नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर आपकी स्क्रीन पर फाइव। क्वेश्चन नंबर फाइव पढ़ें फिर आंसर बताएं जल्दी से। यहाँ पर पूछा गया क्वेश्चन नंबर फाइव पे कॉप्लिक्स के धब्बे, कॉप्लिक स्पॉट किस में देखे जाते हैं? कॉप्लिक स्पॉट are seen, आपको बताना है in which of the following जो ऑप्शन दिए गए इन्हीं में से आपको बताना है किस डिसीज में देखे जाते हैं। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा, मीजल्स या खसरा में देखे जाते हैं कॉप्लिक स्पॉट। जो छोटे छोटे ज़्यादातर बच्चे होते हैं उनमें क्या होता है, जो गाल का अंदर वाला पार्ट होता है इनर चीक, ठीक है, आ, उसकी लाइनिंग में देखे जाते हैं छोटे छोटे येलो येलो या ब्राउन टाइप के क्या होते हैं, छोटे छोटे धब्बे जैसे या दाने जैसे पड़ जाते हैं, इसी को कॉप्लिक स्पॉट कहा जाता है, ठीक है, और ज़्यादातर बच्चों में देखे जाते हैं। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर आपकी स्क्रीन पर सिक्स। क्वेश्चन नंबर सिक्स पढ़ें फिर आंसर बताएं। निम्न में से कौन सा रोग यौन संक्रमण यौन संपर्क के माध्यम से फैलता है? Which of the following the disease is spread through the sexual contact. क्या है राइट आंसर इसका? कौन सी डिसीज है जो सेक्स करने के माध्यम से फैलती है? इसका मतलब ये है ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है, गोनोरिया डिसीज होती है। कौन सी? गोनोरिया, सिफिलिस, गोनोरिया, ये सारी एच I V AIDS, ये सेक्सुअल या S T D I sexual transmitted disease, देख रखना कौन कौन सा, एड्स हो गया, AIDS, H I V, gonorrhoea, syphilis, ये सभी, ठीक है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट एक क्वेश्चन नंबर आपके स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर सेवन पढ़ें फिर आंसर बताएं। मलेरिया संचरण का तरीका है, the mode of the transmission of the malaria, ये कई बार एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछा जा चुका है। क्या होगा राइट आंसर इसका? ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है, वेक्टर डिसीजेज है। कैसे डिसीजेज है? Vector diseases. हम आपको बता दें वेक्टर डिसीजेज वो डिसीजेज होती हैं जो एक से दूसरे में ट्रांसफ़र होती हैं किसी ह्यूमंस के द्वारा या किसी एनिमल्स के द्वारा, ठीक है। तो आपको पता होना चाहिए मलेरिया किस प्रकार का संचरण है, वेक्टर संचरण है। अगर डेंगू भी लिखा होता तब भी आंसर सही होता, ठीक है। मलेरिया प्लस डेंगू, ठीक है, ये दोनों कैसे हैं, वेक्टर डिसीज के अंतर्गत आते हैं, ध्यान रखना। यही से ज़्यादातर क्वेश्चन पूछे जाते हैं एग्जाम्स में, और मैंने इसके पहले काफ़ी डिटेल्स में बात कर रखा है वेक्टर डिसीज के बारे में, वीडियो पिछले आप देख सकते हैं ज़्यादा डिटेल्स के लिए। क्वेश्चन नंबर एट, एक्जिमा रोग है, एक्जिमा डिसीज is कहाँ का रोग है? क्या होगा राइट आंसर इसका? ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है, स्किन या त्वचा से संबंधित एक प्रकार का रोग है। ओके, नेक्स्ट है question number nine. Question number nine पे पूछा गया नाक से रक्त आना क्या कहलाता है? What is nose bleed called. क्या होगा राइट आंसर इसका? नाक से रक्त आना क्या कहलाता है? कमेंट करें जो भी आंसर हो। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा, एपिस्टैक्सिस कहलाता है। क्या कहलाता है? एपिस्टैक्सिस। यहाँ पर देख सकते हैं एपिस्टैक्सिस का मतलब होता है नोज ब्लीडिंग। ओके, नेक्स्ट है question number ten. Question number ten पढ़ें जल्दी से फिर आंसर बताएं। यहाँ पर ज़्यादा क्वेश्चन आपके गलत नहीं होने चाहिए क्योंकि यहाँ पर रिवीजन चल रहा है, मोस्टली क्वेश्चन आपको आते होंगे, ठीक है, क्योंकि कई बार प्रैक्टिस में आए। निद्रा रोग आपको यहाँ पर फिल करना है, क्या कारण होता है? Sleeping sickness is caused by, यहाँ पर फिल करना है, किसके कारण होता है स्लीपिंग सिकनेस। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा सीसी मक्खी के कारण। किसके कारण होता है? सीसी, इसे सीसी पढ़ा जाता है, ठीक है, टी साइलेंट रहता है यहाँ पर। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर आपकी स्क्रीन पर इलेवन, क्वेश्चन नंबर ग्यारह पढ़ें फिर आंसर बताएं क्या होगा राइट आंसर इसका। यहाँ पर पूछा गया है ब्रोंकाइटिस से शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है? Which part of the body is affected by the bronchitis, ठीक है, ब्रोंकाइटिस, ब्रोंकाइटिस से शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है? क्या होगा राइट आंसर इसका? ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा लंग्स, मतलब फेफड़े प्रभावित होते हैं। ये भी क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया एग्जाम्स में, ध्यान रखना फेफड़े। अगर आपके ऑप्शन में लिखा हो श्वसन तंत्र, क्या लिखा हो हिंदी में ध्यान रखना, श्वसन तंत्र लिखा हो तब भी आपका राइट आंसर होगा, क्योंकि क्या करता है फेफड़े आपके श्वसन तंत्र के ही पार्ट हैं, ठीक है, रेस्पायरेटरी रेस्पिरेटरी सिस्टम के ही पार्ट हैं, तो ध्यान रखना रेस्पिरेटरी सिस्टम लिखा होगा तब भी आंसर सही होगा, या, या श्वसन तंत्र लिखा होगा, ठीक है। यहाँ पर ध्यान दें ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है, ब्रोंकाइटिस, ये फेफड़ों को प्रभावित करने वाली बीमारी है, डिसीज है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, यहाँ पर पूछा गया नाक का प्रदाह, इन्फ्लेमेशन के बारे में बात की जा रही, क्या कहलाता है? What is the inflammation of the nose, क्या होगा राइट आंसर इसका? कमेंट करिए जो भी राइट आंसर है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है, राइनाइटिस कहलाता है। क्या कहलाता है? राइनाइटिस कहलाता है। नाक में जो सूजन हो जाती है, इन्फ्लेमेशन हो जाता है, उससे राइनाइटिस के नाम से जाना जाता है। Option B is the right answer. Okay, next है क्वेश्चन नंबर आपकी स्क्रीन पर थर्टीन, यहाँ पर पूछा गया सिलिकोसिस रोग से शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है? Which part of the body is affected by the silicosis, क्या है right answer? Very very important, बहुत पूछा गया क्वेश्चन है ये भी। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा, लंग्स प्रभावित होते हैं इससे। क्या प्रभावित होते हैं? फेफड़े आपके प्रभावित होंगे, ध्यान रखना फेफड़े लिखा होगा तब भी सही होगा, या श्वसन तंत्र लिखा होगा, ठीक है, क्या श्वसन तंत्र मतलब रेस्पिरेटरी सिस्टम लिखा होगा तब भी आंसर यही माना जाएगा, यही, क्योंकि जो फेफड़े होते हैं आपके रेस्पिरेटरी सिस्टम या श्वसन तंत्र के भाग होते हैं। ओके, नेक्स्ट है question number fourteen, question number fourteen पढ़ें फिर आंसर बताएं। बी एम डी परीक्षण, बोन मिनरल डेंसिटी कहा जाता है इसी को, से किस बीमारी की डायग्नोसिस की जाती है? Which disease is diagnosed by the B M D test, क्या है राइट आंसर? कम से कम दस दस बार क्वेश्चन ये पूछा जा चुका है एग्जाम्स में। बी एम डी टेस्ट से किसकी डायग्नोसिस की जाती है? ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा, ऑस्टियोपोरोसिस की की जाती है। किसकी? ऑस्टियोपोरोसिस की। ध्यान रखना है आपको, बी एम डी टेस्ट किया जाता है ऑस्टियोपोरोसिस में। बी एम डी में क्या चेक किया जाता है? बोन मिनरल डेंसिटी। डी शब्द जो लास्ट में लिखा है ना, तो इसका मतलब है कि हड्डियों की डेंसिटी चेक की जाती है कि कितना घनापन है। अगर घनत्व तो कम होता है तो इसका मतलब आपकी जो हड्डियां हैं, बोन है, वो क्या है, ईजिली फ्रगाइल हो जाएंगी या टेंडर है या बहुत मुलायम होती हैं, ठीक है, ये ईजिली टूट जाएंगी, ठीक है।
क्योंकि इनका जो डेंसिटी होता है, घनापन होता है, ये क्या होता है, कम हो जाता है, ठीक है। तो उसी का पता लगाया जाता है बी एम डी टेस्ट के माध्यम से ऑस्टियोपोरोसिस। और ऑस्टियोपोरोसिस का मतलब यही होता है कि जो आपकी हड्डियां हैं इनमें जो डेंसिटी होता है इसी को चेक किया जाता है, मतलब कितनी कमी हो गई है डेंसिटी की, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट है यहाँ पर बी एम डी का पूरा नाम मेंशन किया गया, ध्यान रखना है बोन मिनरल डेंसिटी होता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर आपके स्क्रीन पर फिफ्टीन, यहाँ पर पूछा गया है अंतःस्रावी एवं बाह्यस्रावी दोनों दोनों ग्रंथियों के रूप में काम करने वाली जो ग्रंथि है वो कौन सी है? Which gland function in both endocrine and exocrine form. क्या है राइट आंसर इसका? ये भी हाल ही में पूछा गया है, इसके पहले भी ये कई बार क्वेश्चन पूछा जा चुका है। अंतःस्रावी ग्रंथि के रूप में भी कार्य करती है, बाह्यस्रावी ग्रंथि के रूप में भी कार्य करती है, मतलब दोनों के रूप में कार्य करती है। वो कौन सी ग्लैंड है? ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है, अग्नाशय कहें या पेनक्रियाज। ये अंतःस्रावी बाह्यस्रावी दोनों ग्रंथियों के रूप में कार्य करती है। अभी हाल ही में सी एच ओ एग्जाम्स में पूछा जा चुका है, एस एस सी में पूछा जा चुका है, नर्सिंग के कई एग्जाम्स में पूछा जा चुका है, ठीक है क्वेश्चन। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। ये है आपके स्क्रीन पर सिक्सटीन सोलह नंबर। निम्न में से जल जनित वाटर बॉर्न बीमारी कौन सी है? Which of the following is a water borne disease, कौन सी है? दिए गए ऑप्शन में से बताना राइट आंसर। जो भी वाटर बॉर्न डिसीज हो, जो पानी के माध्यम से फैलती हो, संक्रमित पानी, कंटेमिनेटेड वाटर के माध्यम से फैलती हो। क्या होगा राइट आंसर इसका? ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा, both A and B. Polio भी, डायरिया भी, ठीक है। पोलियो डायरिया ये क्या है? जल वाटर बॉर्न डिसीजेज कहेंगे, ध्यान रखना। ये क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं, हमने यहाँ पर दोनों ऑप्शन लिए हैं। कभी कभी पोलियो को लेकर पूछा जाता है, कभी कभी डायरिया को लेकर पूछा जाता है। और भी कई बीमारियां हैं, मैंने पहले से बता रखा है, ठीक है। तो ध्यान रखना यहाँ पर जो दी गई इन्हीं के बारे में बात करेंगे, वाटर बॉर्न डिसीज के अंतर्गत आती है, ठीक है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट एक क्वेश्चन नंबर आपकी स्क्रीन पर सेवनटीन सेवनटीन पे पूछा गया वह टीका जो बच्चों में स्थायी निशान छोड़ जाता है, the vaccine that leaves permanent marks scars in children's age. क्या होगा इसका राइट आंसर? ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है, बी सी जी वैक्सीन, ठीक है। ये वह वैक्सीन है जो बच्चों में क्या होता है, स्थायी निशान छोड़ जाते हैं, ठीक है। और इसका सिंगल डोज ही प्रभावी रहता है। ये भी क्वेश्चन एग्जाम्स में पूछा जा चुका है, वो कौन सी वैक्सीन होता है जिसके जिसका सिंगल डोज ही प्रभावी रहता है, ठीक है। ऑप्शन उसका भी बी सी जी होना चाहिए, मतलब बी सी जी ही होता है, ध्यान रखना है आपको। वह टीका जो बच्चों में स्थायी निशान छोड़ जाता है बी सी जी है। और एक क्वेश्चन पूछा जाता है वह कौन सा टीका है जिसका सिंगल डोज ही, मतलब एक ही डोज प्रभावी रहता है, तब भी आंसर आपका ध्यान रखना बी सी जी होगा। ओके, बैसिलस कैलमेटी ग्यूरिन इसका पूरा नाम होता है। नेक्स्ट एक क्वेश्चन नंबर आपके स्क्रीन पर एटीन, क्वेश्चन नंबर अठारह पढ़ें फिर आंसर बताएं। यहाँ पर पूछा गया क्रेटोमलेशिया रोग किस विटामिन की कमी कारण हो जाता है? Keratomalacia is disease caused due to deficiency of which vitamin. क्या होगा राइट आंसर इसका?
कमेंट करें जो भी राइट आंसर है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है, विटामिन ए। विटामिन ए की कमी के कारण क्रेटोमलेशिया डिसीज हो जाती है। मैंने कई बार जिक्र किया है, देखिए ध्यान रखना है आपको। जीरोफैथेल्मिया एक डिसीज होती है जो एग्जाम्स में बहुत पूछी जाती है, ठीक है। अगर आप लिखना चाहें तो हिंदी में इस तरह लिख सकते हैं, जीरोफैथेल्मिया डिसीज होती है जो विटामिन ए की कमी के कारण होती है। जीरोसिस कभी कभी लिख के दे दिया जाता है, ठीक है। नाइट ब्लाइंडनेस ध्यान रखना है आपको। और एक बीमारी जो अभी हाल ही में पूछी गई थी सी एच ओ एग्जाम्स में, ठीक है, बेटॉट स्पॉट, ठीक है, ये ध्यान रखना, ये भी क्या होता है, विटामिन ए की कमी के कारण होता है। कौन कौन से diseases? Bitot spot, B I T O T S O, spot की स्पेलिंग लिख लेना S O S P O T, ठीक है, बाइटॉट स्पॉट, ठीक है। ये सारी बीमारियां जितनी मैंने अभी तक बताई ये रिवीजन्स के लिए बता दी आपको, ताकि ध्यान रखें, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन बन ही जाता है एग्जाम्स में ज़्यादातर। तो ये सब विटामिन ए की कमी के कारण होने वाली डिसीजेज हैं। ओके, नेक्स्ट है क्वेश्चन नाइनटीन, यहाँ पर पूछा गया है एडिनल हार्मोन्स का दूसरा नाम क्या है? What is the another name of adrenal hormones? क्या है राइट आंसर? कमेंट करें जो भी राइट आंसर है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है, एपिनेफ्रिन कहा जाता है। क्या एडिनल हार्मोन्स का जो दूसरा नाम है उसे एपिनेफ्रिन कहा जाता है। Option C is the right answer है। ओके, मैंने कई बार बताया ये एडिनल ग्लैंड से निकलने वाला हार्मोन्स होता है। और एडिनल जो ग्लैंड होती है, आपकी जो दोनों किडनियाँ होती हैं, दोनों किडनियों के जस्ट ऊपर ये ट्रायंगुलर शेप में आपको दिख रहा होगा। ये ट्रायंगुलर मतलब होता है त्रिभुज वाला क्षेत्र, ठीक है, मतलब त्रिभुज के आकार के लगभग में, ठीक है, उसी के आकार में हमारे जस्ट किडनी के ऊपर स्थित होती हैं, ध्यान रखना है आपको। और इसका यहाँ पर पूछा गया था कि एडिनल का दूसरा नाम क्या है, एपिनेफ्रिन है। और ये जो हार्मोन से लिखा है ना एडिनल हार्मोन, ये एड्रेनल हार्मोन से लिखा है, ये एडिनल ग्लैंड मतलब ग्रंथ से निकलता है, स्रावित होता है, सिक्रेटेड होता है, ये ओरिजिनेटेड होता है, ठीक है, ध्यान रखना सभी पॉइंट। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर आपकी स्क्रीन पर बीस, यहाँ पर पूछा गया है कितने सप्ताह से पूर्व जन्म जन्मा बच्चा प्री टर्म कहलाता है। पोस्ट टर्म प्री टर्म को लेके अक्सर एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ध्यान रखना है आपको। सी एच ओ हो या Staff-Nurse हो या ए एन एम हो या पी एस सी नर्सिंग हो, ठीक है, ध्यान रखना। A baby born before how many weeks is called the pre term, क्या कहा जाएगा इसका राइट आंसर बताएं जल्दी से। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा, थर्टी सेवन वीक्स। कितना, सत्ताईस, सॉरी यहाँ लिखा है सैंतीस वीक। थर्टी सेवन वीक से अगर पहले जन्म लेता है बच्चा तो उसे प्री टर्म बेबी कहा जाता है, ठीक है। पोस्ट टर्म कब कहा जाता है, सवाल ये उठता है, ठीक है, ये भी क्वेश्चन पूछा गया है। क्वेश्चन अभी हाल ही में, इसके पहले न जाने कितनी बार पूछा गया। जब बयालीस सप्ताह से, ठीक है, जब से बयालीस सप्ताह के बाद बेबी जन्म लेता है इसे पोस्ट टर्म कहा जाता है। ये लिखा है प्री टर्म, प्री टर्म मतलब होता है सैंतीस सप्ताह से पहले। अगर पोस्ट टर्म के बारे में पूछ लिया जाए तो आप ध्यान रखना बयालीस सप्ताह, बयालीस सप्ताह के बाद अगर बेबी जन्म लेता है तो उसे पोस्ट टर्म कहा जाता है। ओके, नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, यहाँ पर पूछा गया ऑस्टियोमलेशिया रोग किस विटामिन की कमी के कारण हो जाता है। Osteomalacia disease is caused due to the deficiency of which vitamins. क्या है राइट आंसर इसका? ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है विटामिन डी, ऑप्शन सी। लेकिन विटामिन कौन सा है? डी। मैंने भी बताया था बी एम डी टेस्ट किया जाता है, सॉरी ऑस्टियो ऑस्टियोपोरोसिस के लिए किया जाता है, यहाँ पर पूछा गया, लेकिन इसका भी रिलेशन उसी से होता है, ठीक है। लेकिन आपको ध्यान रखना है ऑस्टियोमलेशिया रोग, यहाँ पर विटामिन पूछा गया, आप ध्यान रखेंगे विटामिन डी। ओके, ज़्यादा बात नहीं करेंगे डिटेल्स में। यहाँ पर ऑस्टियोमलेशिया का जो मतलब होता है सॉफ्टनिंग the bone, ठीक है, इसका भी रिलेशन ऑस्टियोपोरोसिस से भी होता है, ठीक है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, बाईस नंबर पे पूछा गया क्वेश्चन है, स्कर्वी रोग किस विटामिन के कमी के कारण हो जाता है? Scurvy disease is caused due to deficiency of the which vitamins. क्या है राइट आंसर इसका? कमेंट करके बता सकते हो जो भी राइट आंसर आपको लग रहा हो। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है विटामिन सी। स्कर्वी रोग किसकी कमी के कारण होता है? विटामिन सी की कमी के कारण होता है। कई बार इसका केमिकल नेम लेके क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इसका जो केमिकल नेम होता है एस्कॉर्बिक एसिड होता है। क्या होता है? एस्कॉर्बिक एसिड। तो ध्यान रखना है केमिकल नेम। एग्जाम्स में ऐसे पूछा गया है कई बार, निम्न में से बताना है कि एस्कॉर्बिक एसिड जो है ये क्या है? प्रोटीन है, वसा है, फैट है, विटामिन है। तो आपको ध्यान रखना ये क्या है, एक प्रकार का विटामिन है। ओके, क्या? विटामिन। ओके, एस्कॉर्बिक एसिड ये केमिकल नेम है विटामिन सी का। ओके, नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर आपकी स्क्रीन पर ट्वेंटी थ्री, ट्वेंटी थ्री पढ़ें फिर जल्दी से, फिर आंसर बताएं। कौन सी ग्रंथि तनावपूर्ण स्थितियों का सामना करने के लिए व्यक्ति को तैयार करती है? Which gland prepares a person to cope with the stressful situation. कौन सी ग्लैंड होती है वो, कौन सी ग्रंथि होती है? क्या होगा राइट आंसर इसका? ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है एडिनल। क्या होगा? एडिनल ग्लैंड होती है। मैंने अभी इसी के बारे में बताया था। ये किसके ऊपर स्थित होती है? ये किडनी के ऊपर स्थित होती है। कितनी पेयर्स में होती हैं? एक पेयर होती है। नंबर में कितनी होंगी? दो, एक ये, एक ये, एक लेफ्ट एक राइट, ठीक है। तो दो होती हैं, इनकी संख्या होती है। और कौन सा हार्मोन से निकलता है? एडिनल हार्मोन से निकलता है। बहुत सारे हार्मोन्स यहाँ से सिक्रेटेड किए जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर आपकी स्क्रीन पर ट्वेंटी फोर, पढ़ें जल्दी से फिर आंसर बताएं। एंजाइम्स मूलतः क्या होते हैं? What are the enzymes basically, आपको बता रहे हैं मूल रूप से क्या होते हैं। ऑप्शन क्या होगा राइट आंसर इसका? ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा प्रोटीन होते हैं। क्या प्रोटीन होते हैं मूल रूप से? एंजाइम्स मूल रूप से प्रोटीन होते हैं। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। और एक बात ध्यान रखिए, अगर आपसे पूछ लिया जाए हार्मोन्स क्या होते हैं मूल रूप से, तब भी आपका आंसर यही होना चाहिए, प्रोटीन होते हैं, ठीक।
अगर आपसे एग्जाम्स में ये पूछ लिया जाए कि एंटीबॉडीज़ क्या होते, ठीक है, क्या एंटीबॉडीज़ क्या होते, तब भी आपका आंसर यही होना चाहिए, क्या प्रोटीन होते, ठीक है। एंटीजन मान लो आपसे पूछ लिया जाए एग्जाम्स में कि एंटीजन मूल रूप से क्या होते, तब भी आपका आंसर क्या होना चाहिए, प्रोटीन होते। ये जितने पॉइंट बताए ना एग्जाम्स में इनको अलग अलग लेके क्वेश्चन पूछा जा चुका है, ठीक है, लेकिन मैंने आपको इसी में से सारे बता दिए। ओके, तो ध्यान रखना है, ये पॉइंट सभी इंपॉर्टेंट है आपके लिए। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर आपकी स्क्रीन पर ट्वेंटी फाइव। ट्वेंटी फाइव पे पूछा गया दूध का दही में परिवर्तन किसके कारण होता है? What causes milk to change into curd. दूध से दही बन जाता है किसकी वजह से? क्या होगा राइट आंसर? कमेंट करें जल्दी से जो भी राइट आंसर आपको लग रहा हो। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है, बैक्टीरिया के कारण ऐसा होता है। दूध दही में परिवर्तित हो जाता है बैक्टीरिया के कारण। वो कौन सा बैक्टीरिया होता है? लैक्टोबैसिलस होता है। कौन सा? लैक्टोबैसी बैसिलिक है या बैसिलस कहते हैं, ठीक है। तो ध्यान रखना है जीवाणु या बैक्टीरिया के द्वारा होता है। यहाँ पर नाम लिखा गया है, देख लें आप, लैक्टोबैसिलस। ये वो बैक्टीरिया है जिसकी वजह से जो दूध होता है वो दही में परिवर्तित हो जाता है, ठीक है। ये दूध है, ये दही में चेंज हो गया, ये बैक्टीरिया का नाम है एल, ठीक है। अगर एक क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि जो दूध होता है ना, मिल्क, इसकी शुद्धता की जांच कैसे की जाती है, तो ध्यान रखना लैक्टोमीटर से की जाती है। किससे? लैक्टोमीटर से दूध की शुद्धता की जो जांच की जाती है, ठीक है। कौन से वाले दूध की मैं बात कर रहा हूँ, समझ रहे हो? इधर उधर दिमाग न लगाना, ये वो भैंस का दूध जो गाय का दूध होता है, ठीक है। इसकी जो मतलब जांच की जाती है, इसमें कई चीज़ें देखी जाती हैं, पानी वगैरह, फैट वगैरह और भी कई चीज़ें देखी जाती हैं, तो लैक्टोमीटर का इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। देखिए जितनी भी ज़्यादातर जो चीज़ें मिल्क से रिलेटेड होती हैं, वो चाहे आ, मतलब वो ह्यूमन्स मिल्क हो, फीमेल मिल्क हो या कोई भी एनिमल्स का मिल्क हो, ठीक है, उसमें एल ज़रूर वर्ड लिखा होता है ज़्यादातर। जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पर आप समझेंगे हमसे कि एल फॉर लैक्टोजन भी होता है, क्या होता है? लैक्टोजन, इसका भी रिलेशन उसी से है, ठीक है। एल फॉर लैक्टोमीटर होता है, जैसा कि मैंने अभी बताया, और एल फॉर क्या होता है? लैक्टोबैसिलस होता है, ठीक है। इन सभी का संबंध किससे आपको समझ में आ रहा है? अभी मैंने क्या बताया, कॉमन सा वर्ड मिल्क, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ समझ गए होंगे जो भी पॉइंट बताना चाहता था। अब देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, यहाँ पर पूछा गया किसकी कमी के कारण एनीमिया रोग हो जाता है, which deficiency causes anaemia. क्या है राइट आंसर इसका? कमेंट करें जो भी राइट आंसर जल्दी से बता सकते हैं आप। ऑप्शन किसकी कमी के कारण एनीमिया रोग हो जाता है? ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है, एनीमिया आयरन की कमी के कारण हो जाता है, लौह तत्व की कमी के कारण हो जाता है। ऑप्शन सी इसका बेस्ट आंसर है दिए गए ऑप्शन में से। ओके, नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर आपकी स्क्रीन पर ट्वेंटी सेवन, क्वेश्चन नंबर सत्ताईस पे पूछा गया है निम्न में से कौन सा हार्मोन शरीर में कैल्शियम के अवशोषण को बढ़ावा देता है? Which of the following hormones increase the absorption of the calcium in the body. क्या होगा राइट आंसर इसका? कमेंट करें जो भी राइट आंसर है।
इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन सी है, क्या पैराथायराइड हार्मोन्स होता है, ठीक है। ये कैल्शियम कैल्शियम के एब्जॉर्प्शन को बढ़ावा देता है। Option C is the right answer. Next है क्वेश्चन नंबर आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट। यहाँ पर पूछा गया क्वेश्चन है कौन सा हार्मोन्स उड़ो या लड़ो हार्मोन्स, फाइट और फ्लाइट हार्मोन्स के नाम से जाना जाता है। Which hormones is also known as fight और फ्लाइट हार्मोन्स। क्या होगा राइट आंसर इसका? इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी एडिनल। मैंने अभी बताया था इसके बारे में बहुत सारे, इसे आपातकालीन हार्मोन्स भी कहा जाता है। कौन सा हार्मोन्स कहा जाता है? इमरजेंसी हार्मोन्स के नाम से ये जाना जाता है। इमरजेंसी हार्मोन्स, इमरजेंसी का मतलब होता है आपातकालीन। इसी को फाइट और फ्लाइट हार्मोन्स के नाम से भी जाना जाता है। कहाँ होता है ये? किडनी के जस्ट ऊपर एडिनल ग्लैंड से निकलता है, ठीक है। ये ग्लैंड ग्लैंड होती है, ट्रायंगुलर शेप में होती है, दोनों किडनियों के ऊपर, दोनों गुर्दों के ऊपर स्थित होती हैं, ठीक है। इसी से ये निकलता है, या स्रावित होता है या सिक्रेटेड होता है, ये ओरिजिनेट होता है, ये ओरिजिन पॉइंट है इसका। ओके, नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर आपकी स्क्रीन पर ट्वेंटी नाइन। यहाँ पर पूछा गया है मधुमेह रोग किसकी कमी के कारण होता है? Diabetes disease is caused due to the deficiency of. क्या है राइट आंसर इसका? जो भी हो राइट आंसर बताएं जल्दी से। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा, इंसुलिन की कमी के कारण होता है, ठीक है। डायबिटीज जो रोग हो जाता है वो किसकी कमी के कारण होता है? इंसुलिन की कमी के कारण हो जाता है। ओके, इंसुलिन में कौन सा तत्व पाया जाता है? ये ए एन एम एग्जाम्स में पूछा जा चुका है और भी कई एग्जाम्स में पूछा है। जेड एन पाया जाता है। जेड एन का मतलब क्या होता है? जिंक। एक बात और ध्यान रखिए, कभी कभी क्या होता है पूछा जाता है इंसुलिन में कौन सा तत्व पाया जाता है, तो कभी कभी जस्ता लिखा जाता है। क्या लिखा जाता है? जस्ता। तो घबराए नहीं, आप थोड़ा ध्यान दें और मैंने क्या पढ़ा है इस पर भी ध्यान देना, ठीक है। जेड एन या जिंक कहा जाता है इसी को, ठीक है। नेक्स्ट है and last question, question number है आपकी स्क्रीन पर थर्टी। यहाँ पर पूछा गया सामान्य प्रसव की कौन सी अवस्था में एपिसियोटॉमी की जाती है? At what stage of the normal delivery is episiotomy performed. ये क्वेश्चन अभी हाल ही में पूछा गया सी एच ओ एग्जाम्स में, इसके पहले ये बहुत बार क्वेश्चन उठाया जा चुका है कमीशन में। तो क्या होगा राइट आंसर इसका? ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। ऑप्शन बी सेकेंड स्टेज में की जाती है। ये प्रसव की कौन सी स्टेज में की जाती है? एपिसियोटॉमी ये सेकंड स्टेज में की जाती है। इसमें मैंने बताया था आपको, इसमें स्मॉल इंसिजन किया जाता है। क्या किया जाता है? स्मॉल इंसिजन किया, जस्ट एनएस विजाइना में क्या होता है? स्मॉल इंसिजन किया जाता है, ठीक है। जिससे क्या होता है, जो बेबी का कम आउट होता है, मतलब जो बेबी बाहर आता है वो ईजिली आ जाता है, ठीक है। बेबी को ईजिली मतलब उसे बाहर निकाला जा सकता है, इसलिए एपिसियोटॉमी परफॉर्म किया जाता है, सेकेंड स्टेज में किया जाता है, मतलब द्वितीय अवस्था में किया जाता है, ठीक है, द्वितीय अवस्था में प्रसव की। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। चैनल पे नए सब्सक्राइब करना, लाइक करना, हो सके तो दोस्त तक साथ शेयर करना, ठीक है। और हाँ, नेक्स्ट वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को भी साथ में प्रेस कर लेना। जल्द ही हम मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में। और ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करें, जिनके जिनके अभी हाल ही में एग्जाम्स हैं, ठीक है, वो ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चनों की प्रैक्टिस करेंगे, क्योंकि एग्जाम पास में है और ज़्यादा से ज़्यादा टेस्ट सीरीज को सॉल्व करने की कोशिश करें। वीडियो को स्किप करके भी आप इस समय पर आप सॉल्व कर सकते हैं जो क्वेश्चन आप सॉल्व कर चुके हैं, ठीक है। तो चलता हूँ, जल्द ही मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching point, thank you, bye bye, take care.